अब जो है आप इसको भर सकते हैं यह फॉर्म देखने में थोड़ा कॉंप्लिकेटेड लगता है बट है नहीं बहुत है बहुत है लोग इसको मिस्टेक कर जाते तो आप नहीं करेंगे अब अब जो है आप अपना खुद के लिए और दूसरों के लिए भी जो है आप फॉर् डिफॉजिट form 2022 अगर आपका बैंक और अगर नहीं करते हैं तो करना क्या है आप मेरे साथ और अанд तक देखना है और समझना है पूरे प्र्फॉर्म को step by step तो जब आप bank में पहुचेंगे तो आपको जो है cash deposit का एक form दिया जाएगा जो कि यह वाला form है ठीक है इस form को आपको भरना है उसके बाद इसको जो है आपको counter में जमा करना होगा इसके साथ में पैसा जब जाब आपको पैसा जो है deposit हो जाएगा तो इसको भरना कैसे है चलो इच्छेये नित्ट कि यह वाला form है और इसको जो है आपको भरना है ठीक है देख सकते हैं यह पूरा फॉर मैं अभी हम भरेंगे फीस छोटा यहां से lip है यह वाला जीरो, सिक्स, दो हजार, बाईस, ठीक है, यह जीरो है, ओके, हो गए यहाँ पे, उसके बाद देखो, यहाँ पे जो है, डिपोजिट इन ब्रांच, इसका मतलब है कि आप कौन से ब्रांच में पैसा जमा कर रहे हैं, बैंक आप बरोदा के, ठीक है, अभी समझो ऐसा, कि मान कि आपका किसी बैंक आप बरोदा के ए ब्रांच में, अगर आपका अकाउंट है, और आप बैंक आप बरोदा के किसी बी ब्रांच में जमा कर रहे हैं, तो बी ब्रांच का नाम यहाँ पर आएगा, और आपका जिस भी ब्रांच में ए ब्रांच, वो ए ब्रांच का नाम यह आएगा अब ऐसे समझो जैसे कि मेरा धनबाद में मानलो है तो मैं यहां पर धनबाद लिख देता हूँ ठीक है मैंने यहां पर धनबाद लिख दिया उसके बाद मानलो कि अगर यह धनबाद मैंने जमा किया और मानलो कि रांची में मेरा में अकाउंट होता तो मैं यहां पर तो मैं नजरुदिन यहां पूरा फूल नेम अपने डाल देता हूं पास्बूक में देखके ओके तो पास्बूक में देखके यहां पर फूल नेम डाल दो उसके बाद क्या करना है कि देखो यहां पर बोल रहा है अकाउंट नंबर तो पास्बूक में देख लेना अकाउंट नमब्र 11 डिजिट का होता है तो उसको यहां पर डाल देना मैं डाल देता हूँ 45678910 ठीक है एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस 11 डिजिट का हो गया अब क्या करना है यहां पर आप कीतना पैसा जमा कर रहे हैं वो यहां पर नमब्र डालना है तो मान लो कि मुझे 5000 जमा करना है तो मैंने यहां पर 5000 जमा किया उसको यहां पर मैंने काट दिया फिर टोटल यहां पर उसी 5000 के यहां पर मैंने लिख दिया ठीक है देख सकते कि यहां पर मेरा 5000 में complete हो गया अच्छा अब यह जो 5000 मैंने यहां पर लिखा है उस 5000 को आपको words में भी लिखना है जैसे 5000 रूपीज ठीक है पांच सा लिखा तो उसके लिए मैंने लिख दिया 5000 रूपीज ठीक है अभी समझ गए अब आते हैं अब यहां पर मेरा काम खतम हो गया अब कुछ नहीं करना अब आजाओ इस form को बरते हैं ठीक है तो सबसे पहरे दोखों यहां पर लिखा है deposited in branch मैंने कौन से branch में आप जमा कर रहे हैं तो सेम वही पर धनबाद ठीक है यहां पर धनबाद मैंने डाल दिया उसके बाद कौन से branch में आपका account है तो सेम branch में account है अगर अलग होता तो अलग लिखते उ उसके बाद आप किस date को जम्मा कर रहा है तो एक जून को 1622 उसके बाद आपका full name डाल दो यहां पर जो उदा वाँ पी भ़रा था तो मैं यहां पर full name डाल देता हूं अब मैं full name डाल दिया उसके बाद brake अपना वो ई हैं ठीक है यहाँ डाल दिया आप पूछ्छ रहे है कि आपका अकाउण किस टाइप का है तो आपके प्लश काूश्य सेविंगंगा करते हैं तो यहाँ पर सेविंग दो यहाँ पे लिखा यहाँ है च्छेख डिपोजीट नहीं हमें कैस्टFF करना करना तो प्यूंशीं कुछ नहीं करने इस साइड आ जो आप यहां पे कैश deposit लिखा हुआ है त्यूंशीं तुorse I'll कितना है 200 कितना है तो मालों कि 2000 का मेरे पास दो नोट है ठीक है और 500 का मेरे पास दो नोट है तो 2000 दो बार कितना हो गया 4000 हो गया 4,000 रुपय हो गया और 500 का नोट 2 है मेरे पास तो कितना हो गया एक हजार हो गया ठीक है अब कुछ नहीं करना यहाँ पर total कितना हो गया 5,000 ओके अब यहाँ पर done हो गया अब देखो यहाँ पर same चीज दिखा है total amount रुपीज यानि रुपीज में उसी चीज को लिखना है तो आपको लिखना है वापस से 5,000 रुपीज 5 5,000 रुपीज only ओके उसके बाद अब कुछ नहीं करना है यहाँ पर क्या करना है आपको अपना signature करना है ठीक है और अगर आप signature नहीं करते हैं अगर आप अपना उठा निसान देते हैं तो simply से आपको यहाँ पर उठा कर निसान दे देना है यह वाला box के अंदर ठीक है तो यहाँ पर मैं signature करते हैं तो माण लो यह signature हो गया ठीक है इस तरह सा आपको घेरना नहीं है बस signature करके छोड़ देना है समझ करना है जिस तरह से मैंने यहां पर और देना है समाज गया यह estád इतना simple और कितना easy था deposit form को बरना I am sure कि आपने इस वीडियो को miss नहीं किया है and जो है सारा step आपने देखा है और अब जो है आप इसको भर सकते हैं easily हाँ यह form देखने में थोड़ा complicated लगता है बट है नहीं बहुत easy है बहुत सारा लोग इसको mistake कर जाते तो I am sure आप नहीं करेंगे अब अब जो है आप अपना खुद के लिए और दूसरों के लिए भी जो है आप form को भर सकते हैं इस वीडियो के मज़द से तो कैसा लगा यह वीडियो दोस्तों बताना जो नीचे comment करके अगर यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like कर देना दोस्तों के शार शेयर करना मत भूलना और अगर इस वीडियो के regarding कोई भी doubt है suggestion यह वो कोई सवाल है तो नीचे comment कर देना 100% try करूंगा आपके comment कर reply करने का और अगर आपका कोई genuine सवाल हुआ तो आपके उपर एक dedicated वीडियो लेकर आजबंगा अगर आपका bank of product में cash withdrawal करना है अगर आपको और उसका form बरना नहीं आता है तो उसके लिए मैंने वीडियो बला रखा है यह उपर वाले वीडियो पर क्लिक करो या फिर आपको किसी family member का कोई state bank of indiam account है और आपको जो है cash deposit करना है तो उसका अगर वीडियो देखना है तो उसका वीडियो नीचे है उसके click करके देख लो